यह शुरू करते हैं तो इससे पहले सेशन में हमने सुना था कि एक रेडियो प्रोग्राम के बनाने के लिए क्या-क्या चीजों की आवशकता है जैसे कि उसके फॉर्मेट्स क्या-क्या होते हैं रेडियो के लिए हमें कैसे लिखना है content हमारा कैसे create करना है vocabulary हमें कैसे use करनी है यह सारी चीज़ें हमने जानी थी लेकिन अब हम teachers हैं तो हमें बहुत ज़्यादा studio तो नहीं है हमारे पास बहुत ज़्यादा facilities नहीं है तो हम एक छोटी से कम facilities में कम technology के साथ कैसे एक अच्छी recording कर सकते हैं और उसे कैसे edit कर सकते हैं तो यह हमें session में लेने वाले हैं और इस session में हम मतलब जैसे कि अभी softwares बताएंगे कि आप कैसे open softwares जो है free softwares available हैं जिन पर editing कर सकते हैं और कैसे आप मतलब जैसे अभी एक छोटा सा मैं example दोंगी जैसे आपके पास micro यह है mobile है सबके पास तो mobile में आप घर पर recording कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए जैसे कि आपके पास कोई content है आपको अपने students को देना है तो आप उसको क्या कीजिए पहले एक बार लिख लीजिए rough script में लिख लीजिए जिसको हम script बोलते हैं तो इस script लिखने के बाद आप क्या करेंगे कि उसको ने आप एक दो तीन बार rehearsal कर लीजिए उसका आप उसे बोल के देख लीजिए कि उसमें जो emotions है जो उसका भाव है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है पूरा तो पहले हम उस पे focus करते हैं फिर उसके बाद हमने लिखा हुआ होना चाहिए ऐसा नहीं है कि हमने spontaneous कुछ भी बोल देना है अगर हम spontaneous बोलेंगे तो हो सकता है कि हम subject से थोड़ा सा अलग चले जाएं भटक सकते हैं लिखना बहुत ज़रूरी है लिखने के बाद एक तो हमारे पास subject से हम उधर नहीं जाएंगे अलग नहीं जाएंगे और दूसरा क्या है कि हमें duration का पूरा idea रहेगा कि उसकी duration कितनी होगी तो बहुत ज्यादा complicated हो गया और बहुत ज्यादा लंबा program हो गया तो radio program में हम generally क्या करते हैं कि अब जो हमारी जैसे target audience में बारवा बोले ही जो हमारे student है जो हमारे listeners है उनका कौन सी klaus का level क्या है उनका level से मतलब है कौन सी primary class के लिए बना रहे हैं आप या middle classes के लिए बना रहे है या higher classes के लिए बना रहे है तो उस पर depend करता है कि आपका जो level है उसके इसाब से आप duration तै करते हैं attention spend time जो है अगर primary के बच्चे हैं तो उनका कम होगा अगर higher level के हैं तो उनका attention spend time ज्यादा होता है तो आप उसके इसाब से program बना सकते हैं और formats की भी जैसे हमने बात की तो अगर आप higher level के लिए बना रहे ह तो उसके लिए हम क्या करते हैं जैसे अभी एक recitation किया था poem पढ़के बताई थी एक सर ने अभी नहीं से ऐसे poem सिंग बोल सकते हैं एक story बता सकते हैं उसमें अच्छा सा music add कर सकते है sound effects use कर सकते हैं तो हमें अपना जो target group है जो हमारी listeners है आवाज नहीं सुन पा रहा हूं तो बस यह हमें listeners का ध्यान रखना होता है कि हमारे listeners कोन है तो यह सारी चीज़ें हमने first session में जानी अभी हम थोड़े से technical जो points हैं वो इस session में सुनने जा रहे हैं जीत thank you very much तो अब हम इससे पहरे थ्वास ब्रीफ बहुत जबरी था क्योंकि हमने क्या क्या सीखा उसको हमने recap कर दिया यह slides भी आप लोगों को मिल जाएंगी तो उसमें सारे details होंगे तो अब हम क्योंकि जैसा कहा कि लिखने की बात तो हमने कर दिए अब है कि उसको record करके how to reach to the audience बिल्कुल है ना audience तक हम कैसे पहुंचे और यहां से हमारी बात शुरू होती to making an e-content क्योंकि अभी digitize हो जाएगा अभी digital में जाएगा इससे पहरे लिखना वहां तक हम खरी publication house तक थे बिल्कुल है ना अब हम production house में आ रहे हैं अब हम इधर आ रहे हैं तो अब हम यह बात करेंगे तो एक software की आज हम बात करते हैं सबसे पहले मैं चाहूंगा कि उस software में पहले हम चलें आज के आज की slide में चलेंगे आज की slide में चलेंगे पहले और slide को आप लोग फॉलो कीजेगा और hopefully आप लोगे डाउनलोड भी कर लिया होगा तो इस समय हम आगे चलेंगे जी तो recording की जहां तक बात है तो यहां पर हम देखते हैं two three I mean two three things are very important अगर आप अजकल के professional studio में जाएं तो आपको दो तीन software भी रहेंगे जो बहुत effective हैं सबसे पहरे आप देख रहें new window जी इसको हम हम यहां CLT में भी यूज करते हैं लेकिन अजकल और एक नया software आगे है logic pro जी हां और हमारे सहयोगी आपका मयंग आप इसके अदर बहुत निशनात हैं आपको यह बहुत पता है तो new window उसके बाद फिर एक और हम देखते हैं cool edit pro यह भी यूज करते हैं logic pro यहां पर देख रह आपको fee payment करना होता है तो अभी जो हम बात करेंगे यह professional software है अभी हम बात करेंगे कि एक कम resources में आप एक अच्छा यह content कैसे बना सकते हैं आप एक अच्छा audio program कैसे बना सकते हैं तो अभी हम आपको एक open source software बताने वाले हैं तो उसके बारे में बात करेंगे तो क्योंकि यह सारे हैं जैसा भी बोला आपका वी मिलेश जी ने कि इसमें हमको license लेना पड़ता है अच्छा license लेने के साथ वही काफी नहीं उता फिर आपका setup studio सारी बाते होनी चाहिए mixer होना चाहिए सब कुछ होना चाहिए तो यह बात है मतलब music के लिए बाकी बातों में लेकिन अब हम चलेंगे जैसा भी बताया कि अब हम एक open source हम एक software में चलेंगे तो इसके बारे में थ्वासा परीचे लेते हैं जी हां तो यहां आप देख रहे हैं the name of this software is Audacity Audacity और इसके बारे में कुछ information है यहां पर देखते हैं यह जो software is a free open source software और यह digital audio editor and recording computer software application है यह available है आपके windows में this is also available for Mac, Linux and other operating systems के साथ है और आप इसको इसमें आपको sound mixer किया बहुत highly professional studios की requirement नहीं है और सारे बहुत सारे gadget या आपको उसकी आउशिकता नहीं पड़ती यह software अपने आप में at least जो हम लोग का target है कि हम student तक पहुँच सके इस target को यह पूरा करता है और यह काफी useful software है तो अब आगे चलते हैं अब हम यहां पर देखते हैं कि क्या क्या सुविधा हम कोई से मिलती what should we expect from this software हर एक software का कुछ-कुछ expectation होता है है ना कुछ होते हैं जिसमें music recording को बहुत मतलब music recording बहुत अच्छी होती है और बाकी तो सब recording हैं लेकिन यहां पर हम क्या क्या कर सकते हैं इसमें आप record कर सकते हैं by default microphone डिफॉल्ट का मतलब जो आपके उसमें already है आपके laptop में है है ना कोई external microphone को भी आप laptop में आप connect करके या desktop में आप connect करके record कर सकते हैं दुसरी facility क्या है दूसरे you can edit import and export audio file import का मतलब है कि आपके जो system में available files हैं आप उनको import कर सकते हैं एडिट से हम क्या समझेंगे एडिट करना चाहिए एडिट से जो हमारी fumbles हो जाते हैं at the time of recording या जो extra noise है environment noise है वो हमें unwanted जो noise है जो हटाने के लिए हम edit कर सकते हैं उसको delete कर सकते हैं और उसके और एक बहुत बड़ी facility जो कि यह देता है अभी तक तो mobile में हमने simply record किया और भे एक्स्ट्रा music sound effect भी डाल सकते हैं using envelope लिखा हुआ है लेकिन envelope क्या है यह हम बात में देखेंगे और और एक अच्छी बात हो सकती इसमें देखेंगे तो यह बहुत सारे options हैं और आप ना इसमें multi-tracks में काम कर सकते हैं मतलब one track में आपकी voice हो सकती है second track में music हो सकता है third track में sound effects हो सकते हैं तो multi-tracks में you can work in that software आप यह कर सकते हैं और यहां एक टर्म और आ रहा है जो कि जानना ची amplitude amplitude का मतलब है कि recording का level कम है आप चाहें तो इस level को बढ़ा सकते हैं यह से record हो गया लेकिन हो सकता है कि उतना high level का नहीं हुआ यह हो सकता है उतना यह लिटरली स्पीकिंग की जोर से सुनाई नहीं पड़ रहा है तो हमको तो इसके तरह हम उसके volume को बढ़ा सकते हैं ऐसा हम कर सकते हैं तो अब हम आगे चलते हैं और अब नाव भी विल गो टू दा अब हम देखेंगे कि इसको कैसे हम यह प्रोक्योर कर सकते हैं अब कर सकते हैं तो नमब बन गोगल और टाइप और सिटी दानलोड जी अपका एक्षिन नमब बन यह होगा और अगर नोट चूट भी रहें तो चिंटा मत कीजेगा यह आप लोग के साथ शेर हो जागा जी हां उसके बाद क्या तो अब टेक यू तो देख एप्शन एक यू तो आपको अपको मिल जाएगा यह अभी नहीं भी हुआ यह कुछ तो वह चिंता ना करें आप यू टीव में जायंगे हाओ तुम्से अव तो इस दो आच आउड़िव यूजी पीज दिएव थाघ्यूज पिरीज़़ एक शेयर मत विजय अड़िगी अश्य कैस तो आपको ये जो आपका टीटोरियल है वो मिल जाता है बिल्कुल बट भी बिलीब कि आज का टीटोरियल हमारा काफी अच्छा रहेगा एक-एक स्टेप को नोट करते जाएगा क्योंकि टेक्निकल सेशन है तो अब हम आगे चलेंगे अब हम जाते हैं तो अब इसके लिए हम आएंगे software में how to begin अब इसको हम देखते हैं यहां पर और that's very important इस बात को अब हम यहां देखते जाएंगे अब आप screen पर जाएंगे software उपन करेंगे software आप हम खोलते हैं अब आपको ये so we are going to use this software now है ना how to begin तो यहां पर cursor को अगर थ्वास अगर आप अभी screen share करेंगे हाँ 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 तो आप लोग के साबने यह screen है इसमें मॉस्क को अगर थ्वास हिला डूला ले हाँ yes so तो यह आपका working screen है जहां आपको काम करना है अब हम start कैसे करेंगे और एक बात note कीजिएगा जो configuration बताया था उसी को download करें तो अच्छा है क्योंकि अभी हो सकता है आपने कोई और version किया तो आप बोलेंगे वहां यह नहीं दिखता है तो मतलब वैसा ना हो तो step 1 अगर हम देखेंगे सिर्फ mouse के movement को आप follow कीजिएगा तो number 1 go to file file के पास आपको दिखाई पड़ रहा है file के पास जाते और click new आप new है आप महाँ पर देख रहे है और जब new में आप आते हैं तो एक नया window आ जाता है उसके बाद क्या होगा देखते now go to tracks हाँ अब हम जाएंगे track में tracks हाँ tracks में add new tracks हाँ add new tracks और उसके बाद आपको यह option दे रहा है कि आपको mono चाहिए या तो stereo चाहिए है ना चीक है तो इसमें से हम कोई एक अभी हम now we can choose mono हाँ अभी हम यहाँ पर हमने mono ले लिया और यहाँ पर यह आपका appear हो गया इसमें आपको record करना है record आपको यहाँ करना है और एक सुविधा और है यह तो एक track हो गया है ना लेकिन वी कन इंसर्ट so many tracks again multiple tracks yes multiple tracks बोलना अच्छा रहेगा है ना अभी यह से अभी यह से अभी हम देखें और वाइसको undo करके हम दिखा दें कि हम कैसे जोड़ते हैं हां राइट ट्रैक में गए और फिर add new उसके हम mono में गए राइट और फिर अगला है तो जैसे track में गए add new again तो ऐसे करके हम जोड़ते हैं लेकिन अभी हम single track में काम करेंगे तो let us come to the single track राइट तो यह आपका हो गया अब now how to record तो आपके पास दो option है क्या क्या option है देखिए एक तो आप जो internal microphone है आप उससे record कर सकते हैं या external microphone भी आप use कर सकते हैं इसके लिए हाँ हाँ यह भी आप यूज कर सकते हैं और अब हम इसको रेकॉर्ड करने जाएंगे है ना जब इसको भी हम रेकॉर्ड करते हैं तो अब अब इसको रेकॉर्ड करके देखते हैं कि रेकॉर्ड हम कैसे कर सकते हैं इसको कि आई इस समय हम अब इसके फाइल में जाएंगे नाव या गूइंग टुरेकॉर्ड ओके तो मौस को आप मौस के मुवमेंट को फॉलो कीजेगा या जैसे हां जहां पर आपको दिख रहा है अपका रेड बटन है ना वो आपका रेकॉर्डिंग के लिए है इसको जैसे प्रेस करेंगे तो यह रेकॉर्ड करना शुरू करेंगा या इफ आम नॉट मिस्टेकन तो हम एक बार रोक सकते हैं और अगर चाहे तो इसको दवा के भी हम रेक यहां पर हमने तो अभी हम यहां पर कुछ रेकॉर्ड करेंगे आपके लिए आपके लिए भी हम रेकॉर्ड करते हैं जैसे आज की जो कहानी थी वही हम छोटा सा रेकॉर्ड करेंगे तो अभी स्टार्ट करते हैं एक मिनिट शौताओ आज के कारिक्रम में आपका स्वागत है और जी शोताओ आज की कारिक्रम में आपका स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त विमलेश और मैं हूँ आपका दोस्त अजीत और आज हम सुनने जा रहे हैं विसकॉंसिन की एक कहानी और आपने सुना होगा हैंडरी फोर्ड के जी जी शोताओ आपने सुना होगा हैंडरी के वारे मारा करता था हम बाद में उससे कहा जो कि मैं हूँ हैंडरी फोर्ड हैंडरी यहां तो आए पर हमने पर यहाँstell कर दिया यहां और अब क्योंकि अभर यह रेकॉर्ड हो चुका है अब जा सवॉलोर कीजें तो अब हम इडिट कर रहे हैं देखें और एडिट करने के सबसे पहले हम कहां जाते हैं हम जाते हैं सबसे पहले आपका हम सेलेक्शन में जाते हैं आई आई, यहाँ पर देखेंगे और एक बार इसको वाफस कर लें, यहाँ पर आपने देखा होगा बिल्कुल इसके एज पर रखें, आपको करसर को, तो आपको यहाँ पर दिखेगा, एज पर रखें, यहाँ तक हमने सेलेट किया, क्योंकि शुरू की यह आवाज गडबर थी, तो अभी हम इसको डिलीट करना है, तो यहाँ पर हो गया, अब आगे चलते हैं, सुनके चलेंगे, शुता हो आज के कारिक्रम में आपका स्वागत है, और तो यहाँ पर आपने देखा, अच्छा यह खासा गया, जानवूज की, यह ना, और इस समयम देखते हैं, यह हमारे यह लिए unwanted portion है, जो हम नहीं चाहते हैं कि यह हो, तो अब हम क्या करेंगे? डिलीट करेंगे, इसको पहले हम सलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम डिलीट बटन प्रेस करेंगे, और डिलीट बटन प्रेस करने के बाद यह डिलीट होके अपने आप दूनों tracks मर्ज हो जाएंगे यहां पर रोकेंगे और यहां पर फीर देखिए मुं देख्ट वर्ड यूज गया तो आपने अपने गया जिता तो थो त्वासा लेकिन अपने आप को यह सुविधार दे रहता है अब एक बार सुन आपने जा यह जा रहे हैं विसकॉंसीं की कहानी जिए और आपने सुना होगा हैंडुरी फोड के लिपें पहले पार बात और देखे बहुत कि अब आप आपने सो और इस भी इसको भी उडिच्पी घंड第 में हाँ डिए हाँ इतफी को यह पर इसे इस हो इस तो जोगा है गैप को भी यूज करना होता है, जैसे बहुत बार कुछ एडिटर ऐसे होते हैं कि आपको लगेगा वोलने वाला सांसी नहीं ले रहा है, तो ऐसा भी नहीं, जो नैचरल जो पाउज है, वो हम लोग को देना चाहिए, तो अब ये एडिट होगे, आगे चलते हैं, तो आज आ आप कहानी सुनने जा रहे हैं, हैंरी फोर्ड के बारे में, और ये विसकॉंसिन की कहानी है, जो कि आज आपने सुना सवेरे सवेरे, बिल्कुल, और आपने ये सुना था कि किस प्रकार से उस मोटरिस्ट ने, जब वो समस्याओं के अंदर था, हाईवे के अंदर कैसे उस जो समय अज्याद था, लेकिन बाद में उसने कहा कि मैं हूँ, हैंरी फोर्ड, जी हाँ, तो आएए सुनते हैं ये कहानी, यहाँ पर हमने स्टॉप कर दिया, हाँ, यहाँ पर हमने स्टॉप कर दिया, यह आप लोग का इंस्ट्रक्शन था, अब हमने ये भी हटा दिया, औ अब हमारे पास ये पूरा एडिटेड फॉर्म है, अगर इसको पूरा दिखा दे हम, मतलब जूम इन करके, हाँ, और बीच में लेया था, जी, तो ये पूरा आपका, एडिटेड पोर्शन है, जो हमने रिकॉर्ड कर दिया, और हमने ये स्टीरियो में किया, यहाँ पर था दे रहे हैं, तो यह आपका स्टीरियो हो गया, अगर जैसे आपको इक कवीता पढ़ते हैं, आपको कैसे करना होगा? तो इसके लिए आपको नया track add करना है अगर कोई कविता पढ़ते हैं तो मालिय बीच में fumble हो गया जो हो जाता है तो इसके लिए आपको again एक बार repeat करते हैं record करके आप जाएंगे आपका I जहां पर capitalize that is the selection है ना यहां से select किया और unwanted portion you can delete तो यह है तो अभी हमारे पास बिल्कुल बना बनाया आगया अब एक बात है कि हम इसको UV पोस्ट कर सकते हैं कोई दिकत नहीं यहां पर एक कविता पढ़ दीजिए कुछ कर दीजिए लेकिन अब हम चाहते हैं कि कुछ अच्छा किया जाए तो अच्छा करने में क्या क्या कर सकते हैं सर हम इसमें music add कर सकते हैं राइट वेरी ट्रू इसमें हम music डाल सकते हैं ताकि थोड़ा अच्छा लगे सुनने में है ना बहुत बार क्या होता है और इसमें एक sound effect है वह बाद में देखेंगे आवाज अभी बहुत dry है है ना dry है क्योंकि यह आपकी plain recording है लेकिन recording आपको facility देती है यह softy देगा हलका सा reverb है यह हम डाल सकते हैं पर वह भी हम नहीं करेंगे reverb शुरू में मट डाल दीजिए जब पुरा कारेक्रम बन जाए music लगा दो उसके बाद बाद में फिर आपको मुश्किल होती है तो अब हम देखेंगे कि how to mix down it हम इसको कैसे करेंगे तो अब है कि अब हमने यह वाला काम कर लिया अब हम जाएंगे go to the option again और option में जाके हम now we will add the next track next track for the music purpose हाँ for the music purpose और अब यहाँ पर add track हो रहा है अब आप नीचे देख रहे है नीचे उसको show कर सकते है नीचे जी हाँ यह जहाँ पर mouse आपको move करता हो दिख रहा है so this is track 2 यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर हम music डाल सकते हैं यहाँ पर हम music डाल सकते हैं अच्छा लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि music के साथ में माल यह कोई जंगल का सीन है या कुछ है अगर मैं चाहता हूँ कि bird भी डालना पड़े तो क्या करना होगा तो उसके लिए हम एक और track लेंगे जहाँ बिलकुल एक ट्रैक और लेंगे तो राइट यहां तक हो गया अब देखिए अब हम फाइल में जाएंगे अब हम क्या करने जा रहे हैं कि जो कुछ हमने बोला हूँ इसको ताकि दोनों ट्रैक इन लोगों को दिखें राइट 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 इसको छोटा कर सकते हैं नीचे वाले को राइट तो यह दो ट्रैक है है ना तो अब क्या है कि बहुत ध्यान से देखिएगा कि शुरू में जहां पर रिकॉर्डेड है अब हम इसको लगता है जो प्रोग्राम की स्टार्टिंग है है हम है थोड़ी सी म्यूजिक से नहीं है क्योंकि हम चाहते है कि यहांपर हम म्यूजिक डालें तो और यह वरब ख॥थखा कर सर को लेंगे हाथ आपको दिखाई पड़ेगा तो आप इसको खींच लिए ड्रैग कर दीmistए त इसके लिए काम करना पड़ेगा, अब म्यूजिक यहां तो है नहीं, तो what we have to do, we have to import the music, अब हम import करेंगे, तो अब हम कैसे करेंगे, अब हम जाएंगे, edit में जाएंगे, file में जाएंगे, और file में जाके नीचे देखते हैं, import का option है, अब import में यह बोल रहा है, क्या import करना है, audio करना है, लेकिन audio को import करने से पहले, you need to ensure one thing, कि यह आपके system में कहीं न कहीं यह music हो, ने तो कहां से लेकरेंगे, बिल्कुल, ओके, तो आपको बता दें कि music piece हमने रखा हुए, desktop में, already हमने save करके रखा हुए, तो अभी हमने, अब audio जी हा, इसको click करेंगे, और अब हम, किजिए से, अभी हम desktop में आगे, desktop में आगे, और यहां पर देखते हैं, कहां पर रखा है, हमने, दिखाई पर रहा है, यहां पर देखते हैं, piano documentary, यह लिखा है, यह already पहले से हमने, save करके रखा हुए, desktop, हाँ, तो ऐसी, अगर माल यह bird का डालना है, कुछ करना है, तो एक फ Now we have to insert this, तो हम, open, और यहां पर आप देख रहे हैं, कि यह फाइल को इसने import कर दिया, और यहां पर आप दोनों फाइल को देख सकते हैं, दोनों को दिखा देख सकते हैं, और अब हमको इस music के साथ इसको add करना है, और आपको जो music का जो track है, वो काफी बड़ा दिख रहा according to your voiceover, हां क्योंकि music का इतना required नहीं है, इतने की ज़रूत नहीं है, तो थ्वासे इसको बीच से काट सकते हैं, अब इसको बीच में ले आते हैं, जी हां, तो अब क्या दिखाई पढ़ रहा है सामने, we can see here two tracks, एक में हमारा जो voiceover है, वो है, second track में we have music, एक सवाल यहां पर रहा है, क्या modify कर सकते हैं, यह सब question बाद में देखते हैं, modification का बहुत सारा मतलब होता है, तो you need to be specific, आवाज को पतली करनी है, क्या करना है, cartoon voice बनाना है, तो यह बाद की बात है, फिलाल इतना हम देख रहते हैं, sir, import कैसे करना है, हां, वहीं पर, आचा, आप बोलते हैं, इंपोर्ट कैसे करना है, फिर से बताना है, तो हम इस track को हटा जाते हैं, delete कर दिया अपने track, then go to file, फाइल में आपको option है, अचा, फाइल में गए फिर क्या हुआ, फाइल में आपको एक नीचे toggle down करेंगे, तो आपको एक option दिखाए देगा, that is, export के बाद म import है, import में जाएंगे, तो वहां सामने आपको एक arrow दिखाए देगा, arrow के सामने audio, midi, labels, raw data लिखा हुआएगा, आपको audio चूज करना है, audio आपने चूज किया, तो आपके desktop पे जो file है, यह जहां पर भी है, तो folder आपको चूज करना है, जैसे हमने desktop पे save किया हुआ था, piano, desktop में जाए नीचे और यह हमने सर्च किया, piano documentary, यह हमने piano piece रखा हुआ है, जो music है, फिर इसके बाद यह select हो जाएगा, फिर इसके बाद आपको open करना है, और यह track पर अपने आप import हो जाएगा, यहां पर आपको show हो रहा था, अच्छा, अगें फिर वही बात होगी, काफी बढ़ क्या करते, अब यह ठीक है, अब इसको हम mix down करेंगे, जी, राइट, अब हमको इसको mix करना है, तो अब हमको क्या करना है, अब आपको दोनों track को चुनना है, बीच में हमने रखा, बीच में रखने का मतलब, लेफ्ट में हम पहले चाहते हैं, इती देर music पर जाएगा, हलका अब हम जाएंगे export में, लेफ्ट चेट कर लेते हैं इसके जैसे की, हाँ, हाँ, लेफ्ट पर सेट करते हैं, तो यहाँ पर एक, इंदलो कहां पर रही है, हाँ, म्यूजिक आप सुन रहे होंगे, राइट, अब ही बिल्कुल बजने दीजिए, शोताओ आज की कारिक्रम में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपकी दोस्त प्रिमिश, और मैं हूँ, यहाँ पर भी आपने सुना कि कुछ बात जमीनी, जैना, और वो क्या हुआ कि, मिजिक बहुत हाई था, तो अब हमको इस तरीके से मिक्स करना है, अच्छा, बहुत बार कुछ लोगों में होता है, मेरे साथ भी एक अमजोरी रही है प्राया, कि अगर मिजिक है तो क्यों ना पहले मिजिक दाल दें, ताकि मिजिक बढ़िया सुनाई दें, लेकिन कीजिए, important thing is the word, yes, word के बारे में बोलते है, it has the creative energy, अगर word is first नहीं है, music है तो music तो सुनने नहीं है, तो क्या है कि हमको music के level को, जहां तक हो सकता है, हमको कम रखना चाहिए, हाँ, जहां पर blank है, वहां पर ज़रूर use किजिए, so that they can enjoy the music, लेकिन बीच में आपको music के level को कम कर तो यहां पर आप देख रहे है, envelope tool, here it is, तो यहां लिखावा नहीं आ रहा है, it is coming sir, envelope tool, envelope tool, ठीक है, अच्छे अभी आगया, तो अब यह बहुत important है, इसको हम click करेंगे, जैसे click के नीचे देखिए, यह आपको highlighted show कर रहा होगा, जैसे आप click करेंगे, जहां आपका selection tool है, उ almost, it is envelope tool, envelope tool में आप जैसे ही click करेंगे, तो two selections बाद दिखाई देंगे, आप उसको click करने के बाद, आप track पर click करेंगे, envelope tool पर track पर click किजी, music track पर, और यहां पर देखिए, बहुत ध्यान से देखिएगा, जहां पर हमारा speech स्टार्ट हो रहा है, हम वहीं पर उसी के ठीक music की आवाज कम हो, तो यहां पर देखिएंगे, अब हम इसको down करेंगे, पहले lock कीजिए, lock करने पहले, उसके आगे से खीजिए, जी, right, अब यहां पर देख रहे हैं, और एक बार यह आपको दिखाते हैं, जी हां, जहां पर आप click करेंगे cursor, वहां पर उसके आगे जो है, वह वैसी रहेगा, लेकिन यहां से इसको तो आप इंडाउन करके दिखा सकते हैं, देखिए, यह देखिए, यह है, तो अब हम एक बार सुनके देखते हैं, कि हमने जितना level set किया है, अभी ठीक है कि नहीं, वर्स क्लियर है कि हमारे, यह, यह, श्रोताओ आज के कारिक्रम म आपका स्वागत है, और, श्रोताओ आज की कारिक्रम में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपकी दोस्त विमलेश, खोड़ा सा मिजिक को और कम करेंगे, यहां पर कम हो गया, लेकिन, हां, और थ्वा कम करेंगे, रैट, आप इसको सुनके देखते हैं, बढ़िया, श्रोताओ आज की कारिक्रम में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपकी दोस्त विमलेश, और, मैं हूँ आपका दोस्त अजीत, यहां पर रोकते हैं, आज हम सुनने, आप देखेंगे, जहां पर मेरी आवाज शुरू हुए, है ना, वहां पर फिर भी म्यूजिक थोड़ा सा लग रहा है कि हलका सा वो इंटर्फेर कर रहा है, तो हलका सा इसको हम ड्रैग कर सकते हैं, लिफ्ट की और लेके जा सकते हैं, आप इसे में करसर को देख रहे हूंगे, यहां पर, जहां पर, एकदम स्टार्टिंग वाला, राइट, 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 तो हाँ, यह बहुत अच्छी तरह से आपका फेड़ीन हो गया और फेड आउट होता हुआ जा रहा है और अभी सुनेंगे तो आपको बिल्कुत सुनाई पड़ेगा देखे सुनते हैं अच्छी तो आज के कारिक्रम में आपका स्वागत है और आप चाहते हैं तो और म्यूजिक कम किया जा सकता है जो आपके लेवल जितना वर्ट क्लियर हों कंटेंट क्या है यह डिपेंड करता है तो म्यूजिक बहुत कम जैसे बस एक सपोर्टिव डॉक्यूमेंट है डॉक्य म्यूजिक है हाँ बैग्राउंड में कुछ लगे है लगना चाहिए तो यहां पर हमने देखा पूरा जो जो रिकॉर्डिंग है जो वोइस है वो और मुजिक का कंपेरिजन बिल्कुल ठीक हो गया लेकिन अब हमको इसको एंड करना है तो एंड करना है तो देखिए जहां हमारा यह रिकॉर्डिंग हमारी एंड हो रही है वोइस जहां पर एंड हो रही है वहां पर नीचे हम लॉक करेंगे करसर को देखे करसर देख रहे होंगे हां अब यहां पर हमने लॉक कर दिया मतलब यहां तक हम वही चाहते हैं और अब हम यहां से उठा लेंगे इसको कि अफंवी पर आप इसमय इसको लॉक कर लें रायट और अब हम इसको धिर धिर करके अधि भिट करेंगे यह पूरा फेड आउट हो गया यह दम पूरा फेड़ आउट येस राइट एक दम सही हां जिए हां एक दम से भी आंतर नहीं कर सकते हैं हम देख रहें दें स्मूधल हाँ smoothly we are doing it अब इबार सुन लेते हैं शोर से सुन लेते हैं शोताओ आज की कारिक्रम में आपका स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त विमलीश और मैं हूँ आपका दोस्त अजीत और आज हम सुनने जा रहे हैं विसकॉंसिन की एक कहानी और आपने सुना होगा हैंरी फोर्ड के बारे हैं यह विसकॉंसिन की कहानी है जो कि आज आपने सुना सबेरे-षबे अबने यह सुना था कि किस प्रकार से उस मोटरिस्ट ने जब वो समस्याओं के अंदर था हाइवे के अंदर कैसे उस व्यक्ति ने जो इस समय अज्यात था लेकिन बाद में उसने कहा कि मैं हूँ हैंडरी फोर्ड हैंडरी फोर्ड जी हां तो आईए सुनते ही ये कहानी तो रोक लेते हैं और आपने देखा नहीं एंड तक सुना रहेते हैं अच्छा था आप यहां देखें एंड कैसे हो रही है हाट आप यहां मिजिक डाउन होता हुआ। ररीट अभी बिल्कुर्ट हो गया है अब हम को क्या करना है अब तो ये दो ट्रेक हैं स्छा क्या किया चैट करेंगे उख corr कड दाकि ये दो ट्रैक ये यह साथ आजए और वह सिंगल फाइल बन जाए श्याद ये मतलब है तो अब हम इसको mix करेंगे, mix some कैसे करेंगे, we will go to export जी, again file में जाएंगे, file में जाएंगे, export में आते हैं तो export as आपको यह option दे रहा है, mp3 is option there, wave is also there, ogg is also there तो we will do the export in mp3 format, mp3 में करने से यह होता है, आपका compressed version है तो अगर आप whatsapp में या कहीं, अगर आप इसको post करना चाहते हैं, तो यह भेजना असान होता है क्योंकि file is comparatively light, हलकी file है यह, तो mp3, जी हाँ, अब हम इसको click करते हैं जब click करते हैं, अब यहाँ पर यह, हमसे पूछ रहा है title, तो क्या title दिया जाए? Henry Ford की कहानी, Henry Ford की कहानी, ठीक है, Henry Ford की कहानी, ठीक है, यह title हो गया, और आप देखें कि आप कहाँ सेव करें, आपने cursor को, यह cursor को follow कीजे, desktop पर हम इसको सेव करने जा रहे हैं, हमने नाम दे दिया, अब हम बोलेंगे सेव, सेव, यहां क्या हो रहे है, देखें, यह ट्रेक विल बी मिक्स टाउन और एक्सपोर्टेद एस वन स्टीरियो फाइल, यहां, अभी एक ट्रेक बन जाए है, तो ओके करते हैं, यहां पर आप आप आटिस्ट नेम दे सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं, आप टाइ सब कुछ आप डाल सकते हैं, अच्छाए, अब आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं, अब नौ भी विल दूट, ओके, यहां, हो गया, इस एक्सपोर्टेद, क्योंकि फाइल बहुत छोटी सिर्से बस खाली, एट दब्लिंक अप दा आई, यह मिक्स हो गया, तो हमने डेस इसका डिस्टॉप, यह मिनिमारीज करके एक बाद देख लेते हैं, एक बाद देखते हैं, इस प्रूट की कहानी, इस टॉप मे आते हैं, यहां पर ढूरते हैं हेंडरी फोर्ट की कहानी हाँ यहां पर है अब इसको क्लिक करते हैं डबल क्लिक आवाज नहीं कि रिप वेट राइट बजादे एक रिप हम बजाज़्ग लिजाज़्ग लिप आईगा जब वो समस्याओं के अंदर था हाईवे के अंदर कैसे उस व्यक्ति ने जो समय अज्याद था लेकिन बाद में उसने कहा कि मैं हूँ हैंडरी फोर्ड हैंडरी फोर्ड जी हाँ तो आईए सुनते ही ये कहानी आप इसके एंड को देखें तो वापस आते हैं तो ये थी पूरी प्रक्रिया एनदिट करने के बहुत सिंपल है और इसके एक-एक स्टेप को हम लोगों ने और इडिशेर किया है ये आप लोगों को मिल जाएगा तो नव यू आस्क एनी क्रेस्टिन अब आप लोग कोई भी सवाल कर सकते हैं होफ़ोली इस बेरी यूसफुल फोर आल उप यू काहां तक इस इस एज़िए फोर यू आपने जो म्यूजिक एड करी इनके लिए जो यह तूल्स जो होंगे जो फ्री में हमें कौन से टूल से यह पहले से अपलोड करके सिस्टम में रखने होंगे इसमें यह कई ऐसे साइट्स हैं जैसे आपका आपका फ्री प्ले म्यूजिक यूट्यूब है फ्री में जहां पर भी रोयल्टी फ्री म्यूजिक आप टाइप करें आपको मिल जाएगा है ना तो यह भी यह तो अगर कोई हार्मोनियम बजाता है या गिटार बजाता है आप इसको अपनी म्यूजिक खुदी रेकॉर्ड करके रख लें एक soundbible.com साइट है वहां से भी आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं कुछ music effects भी हैं कुछ effects हैं sound effects हैं कुछ music भी है अविलेबल जो फ्री में आप यूज कर सकते हैं और अपने डेक्स्टाप कॉंसी साइट में soundbible.com यह मोबाइल में भी कर सकते हैं और लैप्टाप में दोनों में हो सकता मोबाइल में आप यह नहीं कर सकते मोबाइल में से एडिटिंग इस नौट पॉ इतना comfortable नहीं होगा हो सकता है लेकिन आप comfortably आप अपने system में कर सकते हैं तो दो तीन बात हुई एक तो यह हुआ कि सबसे पहले आप script को पहले लिख लें जैसा बोला हुआ था उसको पढ़के time कर लें कि हमको इतनी देर का चाहिए नहीं तो बहुत लंबा हो गया और दो ती देने से आपके पढ़ने का जो flavor है ना वह बदल जाएगा और हां एक और बात एड़ करना चाहूंगे मैं सिरकी साथ-साथ कि जैसे आपना अपना जो content है आप अपने phone में record करने के बाद इस software में इंपोर्ट कर सकते हैं जैसे हमने music इंपोर्ट किया था आप अपने desktop पे आ लिए डालने के बाद फिर आप उसको एडिट कर सकते हैं इसके लिए काम और कर सकते हैं जैसे अपने mobile में record कर लिए mobile में अलग-अलग sound file होती है अलग-अलग प्रकार की होते है MP3 भी होता है और क्या-क्या होता है यहां पर ऐसे होगा कि इसके हैं ना mobile से आप उसको आप अपने आपको email कर लिए अपने आपको email कर लिए अब आप email पर जब आ गए यू कन डाउनलोड डाट इन यूर लैटॉप जब यह हो जाएगा तो आप फिर जाए गूगल में है ना या कोई भी सर्च इंजिन और वहां जाकर करके खाले आपको टाइप करना है MP3 आपका फ्री कंवर्टर है ना ज़रूरत नहीं पड़ती है वह ले ले लेता है अगर वह सपोर्ट नहीं करता है आपका Oda City सौफ्टवेर किसी फॉर्मेट को वैसे तो वह ज्यादा तर फॉर्मेट को सब्सक्राइब करता है करते हैं अगर आपका जो फॉर्मेट कुछ नया ही डिफ्रेंट ही है जो आप में export as mp3 तो वही उसको बजल देगा तो क्योंकि sound format एक ही होने चेंज होनों के तो excuse me sir यह जो install करने के बाद जब record कर रहा हूं तो error opening sound device आ रहा तो जैसे computer में किस तरह की setting जैसे आपके पास तो पूरा studio में आपने यह demo करके दिखा रहा है बहुत सारी setting होगी क्या computer में कोई sound card या अगर हम microphone add करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे हम भी बिल्कुल एक simple laptop से कर रहे हैं तो हम अपने computer में तो यह message आ रहा record तो करने जब जा रहे तो error opening sound device try changing the audio host recording device and project sample rate तो what does it mean इसको कैसे correct करें आपके में यह जो audio setup का option आ रहा हुआ इदर आपका audio setup आ रहा है क्या option इदर जैसे आप यह को लेंगे software open करेंगे तो यह हम दिखा यह यह मेरे camera में हम दिखा रहा है अपने computer का स्क्रीन एक सेकंड वेट कीजिए विया not able to see sir कहां पर है अपर यह साउंड रिकॉर्ड करने नहीं दे रहा audio device selected आप audio device ना select करनी हुई इसके लिए आपको आपको इसमें अभी एक मिनिट सर हम आपको शेयर करते हैं आप देखिएगा कर सर के साथ सब्सक्राइब कीजिएगा यह आप जाए सर यहां पर जैसे टूल से ने इसके बाद आपको audio setup दिखाई देगा सर एक option आ रहा है जहां पर मॉस हाँ और यू सेट अप में क्लिक कीजिए सर यह माइक जो बना हुआ हाँ जी सर जी सर इसमें आप जाएंगे थर्ड नंबर पे है recording device और यहां से आपके system में जो option होंगे तो दो options तीन options जितनी भी आ रहे होंगे आप switch कर करके check कर लीजे यहां से recording device में आप तीन दो या तीन options होंगे उनको select करके देख लीजेगा और playback device में भी आपको speaker पे choose करना है audio selection microphone recording level है सर आपको एक ऐसा दिखाई देगा recording device में थर्ड नंबर इस recording device फिर्स्ट इस होस्ट सेकेंड इस playback device थर्ड इस recording device आप recording device में जाएंगे तो हाँ पर आपको options दिखाई देंगे Microsoft sound mapper and microphone हमारे में जो दिखाई दे रहे हैं भी जै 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 तो इसमें हमने second वाला चूज किया आपको अपने device के accordingly ही चूज करना वह जो आपके अवेलिबल जो software होगा सर और आपका software यह होना चाहिए जिसमें हम काम कर रहे हैं और जो software अभी हमने इनीशली जो बताया था सेम software होना चाहिए इंस्टॉल दी software एक बार software बताई 2.22 किया था मैंना 2.2.1 है ओके थैंक्यू मैं जी तो आप या एक ऑडियो को कंप्रेस्ट कर सकते क्या है यह आदियो को कंप्रेस्ट करने का MP3 में अल्रेडी कंप्रेस्ट है तो बहुती छोटी फाइल होती है अगर आप यह जादे में सेव करेंगे तो बहुत ज्यादा एम बी की नहीं वनेगा अगर आप वे में सेव करते हैं कोई फाइल तो वह बड़ा फाइल होता है तो हमेशा ही MP3 में सेव करना है हमको दूसरा इसलिए बोला कि आप पहले टाइम कर लें आपको न एक अनुवह से जैसे बहुत लंबा है है ना बहुत लंबा है तब तो लेगा ना प्रॉपरटी तो जैसे छोटा-छोटा हम आपकी शुरुआत कर सकते हैं तो छोटा रखे यह होता है कि पहले हम अपने आपको इमेल कर लें इमेल करने के बाद डाउनलोड कर लें तो फिर आप उसको वाट्सएप पे अटेच कर सकते हैं तो यह एक दूसरा तरीका है सर तो इस पदर से हां जी सर मैंने जो डाउनलोड किया वो बाइडिफॉल्ट 3.3.3 एक 64 आया आपको यह ऑप्शन भी मिलेगा अलग-अलग ऑप्शन से सर वहां पर तो मतलब उसमें भी होंगे उसमें भी आप एक बार वर्सन को टेक्स्ट कर दे रहा है लेकिन जो फंडमेंटल सिस्टम है यह है ना तो इस वर्सन का दी तो मैं यूज कर सकता हो ना सर जी सर आप ज़ आपको आपको तो अभी तक तो हम ल्हों दो ट्रैक की बातों विश्यियर के बारे में थोड़ा बताती तो अच्छा रहता सरा इपेक्स टूल आजू अच्छा की और रिवर्ब की शेटिंग प्रॉपर क्या होने चाहिए वाइस के लिए एक मीट वहीं जाते है यहां पर आएंगे एफेक्ट्स आप यहां पर देख रहे होंगे सबसे उपर दिखाई पड़ रहा है एफेक्ट्स यह रिकॉर्ड से उपर आप जाएंगे रिकॉर्ड बटन से उपर एक तो जनरेट उसके बाद आए एफेक्ट में आगे जी हां अब यहां पर आप यहां पर सारे एफेक्ट हैं देखें नीचे आए देखें आपका एक्विलाजर है अच्छा नॉइस अच्छा डिले एंड रिवर्ब में आईए और वहां पर आपको देखें रिवर्ब ऐसे रिवर्ब चूज कीजिए और यहां पर जो भी पैरामीटर है अपलाई करके कोई एक साउंड फाइल को सेलेट करके वी कैन शो शोता हो आज की कारिक्रम में आपका स्वागत है मैं हूँ आपकी दो अपने हिसाब से आपको कितना चाहिए दो सब्सक्राइब करेंगा होगा उपका स्वागत है तो इसको जितना अरन डी करेंगे न एक ही सेशन में नहीं संभा एस सब्सक्राइब अब इसको सुनते अजिए आपका स्वागत है। मैं हूँ आपकी दोस्त बिम्लीश, और मैं हूँ आपका दोस्त अजीत। और आज हम सुनने जा रहे हैं विस्कॉनसिन की एक कहानी और आपने सुनने और थैंने जिता ढूरते जाएंगे उत्ता आपको मिलता जाएगा एंड यूइल एंज्वाइड इस सॉप्ट्रेश इसके लिए आपको जो आपका रिकॉर्ड बटन के उपर जन्रेट लिखा है जन्रेट के बाद आप एफेक्ट में जाएंगे इसको टॉगल डाउन करेंगे टॉगल डाउन करने के बाद आप देखेंगे इसमें ऑप्शन्स हैं बहुत सारे तो हम जा रहे हैं डिले एंड रिवर्ब जहां लिखा हुआ है तो हमें डिले तो देना नहीं है इको भी नहीं डालना है अभी हम रिवर्ब यूज़ कर रहे है रिवर्ब चूज़ केज़े, option पे रिवर्ब क्लिक कर लेते हैं, अब रिवर्ब का यह timing है, आपको कितना parameters चाहिए, कितना delay चाहिए, कितना room का size है, यह इसके साब से you can preview it, preview करके देख लेते हैं कि कितना effect आ रहा है हमारा, प्रिव्यू के time के बाद आपको लगता है कि अगर ठीक है और आप उसको apply कर सकते हैं, प्रेमिटर सेट करके नीचे हैं सब कुछ है, अल्रेडी हमने डाला हुआ है, इसलिए हमें apply करने की जरूरत नहीं, लेकिन सर आप अपना reverb डालने के बाद apply कर सकते हैं, तो is it clear, तो समाप्त करते हैं, वेट गेन का मतलब क्या आता है, रिवर में, गेन, वेट गेन, नहीं, गेन अलग से होगा, गेन का मतलब यह कि amplitude आपको बढ़ाना है, है न, sound का मतलब यह है, अख्यान गें, अच्छा आपका गेन कितना गेन है, है जैसे वॉसका आपको अपका गेन होता है, उसी का प्रिवर में आपको कितना गेन देंबहा है, है यह अरинки, इसका अजने का सकते है, तो आपको अपने हिसाब से अपनी फाइल की हिसाब से आप चूज कर सकते हैं जो आपके कानों को अच्छा लगी आपकी फाइल की हिसाब से और आपके स्क्रिप्ट की हिसाब से क्या मूड बनता है मूड क्या है वो भी देखना है मूड is most important है क्योंकि अगर हम उस feeling को नहीं समझेंगे तो मालिया कोई बड़ी serious बात है हमने रिवब दे दिया इसलिए कि अच्छा लगता है तो वैसे नहीं उसके need क्या है और हलका सा एक time आता है production script तो इसके बारे में हम कुछ जानकारी ले ज production script का जैसे मालिय मैंने script लिख दी अब ये script मेरे पास है अब इसको मैं production script कैसे करूंगा production script के लिए इसमें हमारे पास sound effects की options होने चाहिए कि यह लिखना पड़ेगा कि हमें क्या sound effects required हैं क्या हमें music add करना है जैसे यहां पर पढ़के देखते हैं देखिए जी पिर आया 23 अग द्रूपर सफलता पूर्वक अपना अभियान पूरा किया अब इसके बाद हमें क्या करना इस sentence के बाद अब हमें production script की जरूरत होगी like कि अब हमें हम जो चंद्रमा पे हमने जो प्रक्षेपन किया है वो हमें दिखाना है अपना यह हमने लिखा हुआ है यहां पे कैसे learning किय विकरम learning कैसे हुई वहां पे कैसे soft learning हुई तो यह हमें visuals के लिए या audio के लिए यहां पर लिखा है rocket का sound effect और उल्टी गिंती होती है बिल्कुल जी हां तो ऐसे तो जब आप if you are thoroughly prepared ना तो कोई दिक्कत नहीं होगा आपको पता हुगा कि आपको कौन सा music add करना है कहां पे कौन सा sound effect डालना है अभी जैसे हम henry food की बात कर रहे थे तो वहां पे vehicles की आवाज आ सकती थी अलग अलग highway है तो वहां पे हम जंगल नहीं दे सकते थे क्योंकि birds वगेरा तो नहीं होंगी highway पे तो इसलिए हमें उन चीजों का थोड़ा सा ध्यानत ना होता है कि हम ऐसा नहों कि उसमें music डाल दी बहुत अच्छा और birds की चेपिंग डाल दी और हम बात कर रहे हैं और content कुछ और content कुछ हो रहे तो हमें अपने content के हिसाप से जो suitable है वही sound effects यूज करने हैं जहां तो समाप्त किया जाए आप लोगी अनुमती हो तो सब्सक्राइब करते हैं कि मरूम नहीं करते हैं आप लोग के जो भी कुश्चन से हैं रेज करके पूछे मन बाई वन अच्छा रहेगा ताकि हम लोग को मालूम रहे हैं इस बीच में आप लोग क्वेश्चन सोच दिए हम लोग एक छोटा सा बीस मीट तो दिखते हैं लेकिन क्या कि इसे हैंडरी फोर्ड की अच्छा फलों से भरा सत्र आगे पढ़ें लसदार मजेदार शांदार धन्यवाद अच्छी प्रस्तुतिव तो हम लोग कि उसे बहुत बहुत धन्यवाद हम लोग भी बहुत धन्यवाद दे लेकर के कहानी मुझको याद आती है अगर मालिय समय है तो तब तक आप लोग क्वेश्चन सोच लीजे एक छोड़ी सी कहानी लेते हैं कि यह आपका रशिया के बारे में यह कहानी हम लोग तो जानते हैं हापस में लेकिन आप लोग के बहुत नहीं होगी और इसके लिए अपका बिगेस्ट अपन्टरी फॉम दे पॉइंट आप लग गए थी जंगल में वहां आग लग गए थी जंगल में जब आग लग लग थी बहुत सारे पशू-पक्षी है ना वहां पर हताहत हुए लेकिन एक छोटा सा भालू का बच्च्च्च्छा वो किसी प्रकार से अपकार रेक्ता थोड़ा सा घायल भी था और वह जंगल के बाहर एक गवाँ था वहां पर आ गए और एक जो फैमिली थी उसने उस पाल किसान पर थी तो उन्होंने उसको भालू के बच्चे को पाल लिया और एक जगे थी उसको गाँं दूर-दूर से गाँं के लोग दे वो बिल्कुल सामने आने लगा थो हिंसक हो सकता है अटैक कर सकता है अब इसने सोचा कि यार इतने लोग देखने आते हैं सब कुछ है यह तो बड़ा अच्छा है तो बादू के लिए कुछ तो करना पड़ेगा तो उसने पिंजरा बनाया आपका 10 by 12 का अब बना करके उसने पिंजरे के अंदर डाल दिया क्योंकि उसके अंदर स्वार्थ था कि लोग देखने आंगे तो चलो पैसे भी मिलते हैं तो इसको एक पिंजरे के अंदर बंद कर दो है ना उसको उन्होंने पिंजरे के अंदर बंद कर दिया हम इस कॉंटेक्स में बोल रहे हैं कि आर इंड बहुत परिशान हो गया, किसी ने कंप्लेंट कर दी, कि जो वहां का जो Ministry of Environment है, उसको कंप्लेंट कर दी, कि यहां पर एक भालू है, और यहां पर ऐसा है, तो वो आये, और क्या किया उन्होंने, और उस भालू को उन्होंने वहां से ले लिया, वन विवाग वालों ने ले लि important illustration है, और title देना है आप लोगो, right? अच्छा, तो अब क्या हुआ कि जंगर में खोल दिया, उन्होंने बिल्कुल सामने, बिल्कुल खुला हुआ जंगर है, पूरी स्वतनतरता है, infinite freedom, सब कुछ था, और उन्होंने यानि पिंजरा खोल करके भालू को निकाल दिया, और उन अब जब भालू को वहाँ छोड़ दिया, बड़े आश्चेरे की बात है, और आश्चेरे की बात ये कि लोगों ने ये note किया, कि सामने बिल्कुल freedom है, सब कुछ बहुत बढ़ी है, लेकिन भालू वही 10 by 2 के area में, 10 by 12 में ही घूमे जा रहा है, मतलब वो पूरा उसके पास freedom है, एक बात को आप देखेंगे कि पत्थर कितना भी कुरूफ हो, है ना, खुखसूरती उसके अंदर है, अनली अनावश्यक हटा देंगे तो सुंदरता प्रगट हो जाएगे, ऐसे होता है ना, that's very important, तो बहुत कुछ अगली दिखाई पड़ता है, और यहाँ पर हम दिमाग को सिखा दिया जाता है, कि तुम से इससे जारा तो हो गए, गनीत खोपड़ी में घुसने वाली है ना, भाशा ऐसी तुम तो ऐसी ही, तो फिर वो बच्चा वईसी हो जाएगे, तो स्पीक बेरी पॉजिटिव तिंग्स, और जैसे यहाँ पर देखा कि भालू ने बहुत कितना करीब एक महेने के बाद उसे हैं सीखा कि मैं आगे भी जा सकता हूँ, एक्स्पोर किया तो यह कहना चाहते है, आर एंडी कीजिए, सब कुछ कीजिए, और टाइटल तो हम नहीं बताएंगे, यहाँ पर मानसिक गुलामी, और कुछ टाइटल, अपने आपको वेरी गूड, वेरी गूड, वेरी गूड, एक्स्प्लोर यॉसेल्फ, राइट, आदत बदले, ठीक है बिल्कुल, आगे बढ़े, एक हमें कीवर्ट देते हैं, उस कीवर्ट से थ्वासत जोड़िएगा, सीमित, इससे जोड के कुछ बताइए, खुद को जाने, वेरी ना अब 20 मिनिट है तो आप लोग कोई टाइम देते हैं, डूंट लिमिट यॉसेल्फ, वेरी गूड, इसी को इसी को हिंदी में कोई कर दे, नहीं किया, सीमित में ही नर है, इसको थ्वासत और कंसाइज कर दे, सीमित मत रहिए, सीमित मत रहिए, यह तो सीमित में कहां पर है, तो को अबड़रा है सीमित में लुट receiptator, बहुत ही creative, वेरी नाइस अपनी सोच बदलें तो वही तो इस भालू के बारे में हमने यह देखा चोटा बहलू है न उसको सिखा दिये गया था एक example और आपको दे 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 तो फिर तो कब बिलते हैं देखी तो एक example और है कि आर्जेंटीना में यह ना ठीक है अपनी क्षंता को पहचान एक कहानी अर बोल दिजै हाँ टाइम तो हो गया तो एक छोड़ी सी कहानी और बोल देते हैं आर्जेंटीना में एक तरीका है तोते को पकड़ने का तोते को पालतू बनाने का और पालतू बनाने का तरीका यह हम तो जब पालतू बनाते हैं तो पिंजरे में डाल देते हैं और क्या करते हैं या तो हम काठ देते हाँ कतर देते लेकिन वहां यह नहीं होता है बच्चा जब ले करके आते हैं जंगल से तोते का बच्चा तो क्या करते हैं कि उसके पाउ में बहुत महीन जो दिखता नहीं रिशमी धागा बांदेते हैं और जब तोता उड़ने की कोशिश करता है, बार बार करता है कोशिश, जब उड़ने लगता है, तो बार बार क्या होता है, धागा उसको नीचे खीज लेता है, फिर धिरे-धिरे वो सीख जाता है, कि अब मुझसे उड़ा नहीं जा सकता, अब उसको यह सिखा दिया गया है, He's already oriented that you cannot do it at all तो यह काम ही नहीं कर से धागा बन्धा हुआ है धागा बन्धा हुआ है अब यहाँ पर देखेंगे सीमित नहीं विस्तरित हुमें wonderful सितारों के आगे आस्मा और बहुत बढ़ी है तो तोते के बारे में बता रहा हूँ अब वो तोता सीख चुका कि मुझसे उड़ा नहीं जाएगा और किसी राइटर ने लिखा है हम उसी को पढ़ रहे थे तो वहाँ पर यह है कि एक बिल्ली आई बिल्ली ने तोते के पर जपटने की कोशिश की तोता चाहता तो उड़ सकता था क्योंकि पंक तो कत्रे वे नहीं थे लेकिन क्योंकि वो जानता था मैं उड़ नहीं सकता हूँ इसे बिल्ली ने उसको बिल्ली ने उसका शिकार कर दिया तो यह है कि बहुत बाते हैं हमारे जियों के बहुत सारे महीन धागे हो सकते हैं हाँ वो धागे को लेकर उड़ सकता था क्योंकि पिंजरे से उसको निकाल दिया गया था लेकिन वो उड़ा नहीं क्योंकि उसकी सोच में यही था कि अम मैं उड़ नहीं सकता हाँ एक बात छूट गई थी मुझे से येस यूर राइट कि जब वो सीख जाता है कि मैं उड़ नहीं सकता तो धागे को काट देते हैं अब वो घर में घुमता रहता है अपनी अपनी क्षमताओं से अंजान तो कारेकरम यही समाप्त होता है बहुत बहुत धन्यवाद इट ये वोन्डरफुल हाँ ये भी है ये भी अच्छा परी सीमा आईए आप कारेकरम को अफिशली समाप्त करें तो आप समों का बहुत बहुत धन्यवाद और हमारे साथ बने रहने के रिए सवेरे साहे 9 बज़े से अब तक आप हमारे साथ बने रहे आपकी साभागीता आपकी प्रतिभागीता बहुत अच्छी रही हमने इसको सच में एंजॉय किया तो मैं हूँ आपका दोस्त अजीत और मैं हूँ आपकी दोस्त पिमलेश तो अब हम दोनों को और हमारे साथ साथ, हमारे साथी मयंद को आगया दीजे, आज का प्रतारण यही पर समाप्त होता है, आप समों को बहुत बहुत, नमस्कार